हे वाईटीबीएस की हलचल, welcome back to the channel. दोस्तों, अगर आप kashmir honeymoon पर जा रहे हैं, ऐसे में आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि kashmir honeymoon पर मेल्स को क्या कैरी करना चाहिए, खास करके बर्फबारी के दिनों में, सर्दियों के दिनों में, और फीमेल्स को किन चीजों को लेकर के जाना चाहिए ताकि आप वहां पर जाकर के परेशान ना हो, जैसा कि बाकी लोग परेशान हो रहे हैं। तो YTBHARAT channel पर आज इस वीडियो में आप वो सारी चीजों के बारे में पता लगा लेंगे और आपका हनीमून बहुत ही जबरदस्त होने वाला है जब आप इन सब चीजों को देख करके अपने साथ कैरी कर करके जाएंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आपने YTBHARAT channel को तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे देखिए इस राइट रंग का सब्सक्राइब बटन आ रहा है, जाकर के क्लिक करें, बेल आइकन को दबाएं, ऑल को सेलेक्ट करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलती रहे। वीडियो अगर अच्छे लगते हैं तो लाइक किए बिना मत जाना। YTBHARAT Facebook page पर जाइए, YTBHARAT Instagram page पर जाइए, मेरे साथ जुड़िए और YTBHARAT के साथ हमेशा एंजॉय करिए इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। आइए देर नहीं करते हैं, चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और एक एक करके सारी चीजें जो कैरी करनी चाहिए वो आपको बताना स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों, तो दोस्तों आ गए हैं हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और आपको बताने जा रहे हैं, अगर आप kashmir honeymoon पर जाते हैं विंटर्स के दिनों में, नवंबर से लेकर के मार्च के बीच में, तो आपको वो कौन सी इसेंशियल चीजें हैं जो आपको कैरी करके रखनी चाहिए अपने बैगेज के अंदर। आइए दोस्तों आगे आपको बताते हैं इसेंशियल चीजों में जो आपको बिल्कुल नहीं भूलनी चाहिए, मेल एंड फीमेल दोनों के लिए 2 paper copies of booking confirmation, hotels की, रेस्टोरेंट की, ट्रेवल आइटनरी पूरी आपके पास पेपर के फॉर्मेट में हार्ड कॉपी होनी चाहिए। Hard and electronic copies of doctor, credit card, health insurance, phone numbers in case your card और फोन गेट्स स्टोलन। दोस्तों कई बार क्या होता है, इमरजेंसी आ जाती है, हमारे फोन और कार्ड हमारे जो है वो चोरी हो जाते हैं, उस केस में ये सब चीजें आपके पास होनी चाहिए। डीएसएलआर कैमरा अगर मोबाइल से अच्छा आप क्लिक करना चाहते हैं और आपके पास डीएसएलआर कैमरा है तो इसको कैरी करना ना भूलें। क्रेडिट कार्ड अपने साथ हमेशा रखें और एक एक्स्ट्रा रखें। 2 paper copies of health insurance रखें, 2 पेपर कॉपीज ऑफ प्रिस्क्रिप्शन, doctor का कोई भी दवाई चल रही है वो साथ में रखें इमरजेंसी के लिए। पावर बैंक मोबाइल चार्जिंग के लिए, आधार कार्ड या आईडी कार्ड, लगेज के साथ टैग अगर लगाएं तो बहुत बेटर रहेगा, और कैश तो आपको लेकर के ही जाना ही जाना है, ये अपने साथ कैरी करें। आगे आपको बता देते हैं टॉयलेटरीज के अंदर आप क्या-क्या ऑप्शन में रख सकते हैं अपने पास। प्रिस्क्रिप्शन मेडिकेशन जो भी आपका चल रहा है, जैसे रास्ते में आप जाते हैं तो कई लोगों को वोमिटिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, खास करके फीमेल्स को, तो वो अपने साथ दवाइयां रखें, बैंडेड्स रखें, pain reliever, motion sickness medication, hand sanitizer, sunscreen, toothbrush, toothpaste, shampoo, conditioner, lip balm, soap और body wash, face wash, lotion for body and face, razors, shaving cream, deodorant, glasses, contact lens, lens solution, contact lens and extra just in case. इसमें से आप कुछ भी ऑप्शन रख सकते हैं। ये मेरा सजेशन है कि ये ये चीजें आपको कैरी करना चाहिए। हो सकता है मैं कुछ मिस कर रहा हूं तो वो आप ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका essential clothing for her females के लिए। ये मेरे ऑप्शन है, बाकी तो आपको जो भी कैरी करना है वो कर सकते हैं, लेकिन जो बहुत ही इसेंशियल है, खास करके सर्दियों को ध्यान में रखते हुए, विंटर्स को ध्यान में रखते हुए, two three pairs of everyday socks, जुराबे जो होती हैं कम से कम दो तीन पेयर पर डे के हिसाब से रखिए, क्योंकि स्नोफॉल में आप बाहर जाएंगे, जुराबे गीली हो जाएंगी, सॉक्स गीली हो जाएंगी, तो वहां पर मार्केट जाना मुश्किल होता है, तो पहले से कैरी करके रखें। लेडीज के लिए कार्डिगन स्वेटर रखें एक, एक अम्ब्रेला, एक वार्म जैकेट, एक दो हैट रखिए अपने साथ, एक pair of walking shoes sandal या रखिए, एक पेयर ऑफ स्नो शूज जो स्नो में अच्छी तरह से ग्रिप बना करके चल सकें। आपको ले चलते हैं अब इसेंशियल क्लोथिंग फॉर हिम के लिए बताते हैं। इसमें आपको two three pair of everyday socks, one sweater, one umbrella, one warm jacket, one two hat, one pair of walking shoes और one pair of snow shoes रखने चाहिए अपने साथ। तो दोस्तों ये मैंने आपको चीजें बताई जो kashmir हनीमून पर जाते वक्त आपको विंटर्स के दिनों में अपने साथ जरूर रखनी चाहिए। मेरा ओपिनियन है जो मैंने आपको बताया। इसी तरह के और बहुत ही इंफॉर्मेटिव इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए YTBHARAT channel पर हमेशा बने रहें। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री।